मैंने पट्टी बान दिये और इंजेक्शन भी लगा दिया है लेकिन चोट काफी घरी लगी वैसे तो घबराने वोली कोई बात नहीं है वैसे आराम की और देखभल की बहुत ज़रूद है आप बिल्कुल फिकर ना करें डॉक्टर साब आप खाली ये बता दीजिए बाबु हम उसी तरीके से खातिरदारी करेंगे बाबुजी की खातिरदारी नहीं करनी है देखभाल करनी है सही खुराद, सही दवाया, इंजेक्शन ये सारी चीज़े देखनी होती है ये सब आप लोग नहीं कर पाओगे तो आप यही रह जाओ हम आपके रहने के बंदुबस कर द कर देता हूं वो उनकी अच्छ से देखभाल कर लेगी नहीं नर्स यानी की लड़की नहीं डॉक्टर साब इस घर में लड़की नहीं आ सकती हमने बाबुजी को वचन दिया है इस घर में लड़की नहीं आ सकती पहली बात तो मैं लड़की की बात नहीं कर रहा हूं मैं न कुछ नीच हो गई तो इनको पैरलेसिर अटक भी आल सकता है हो सकता है इनकी जान भी है बाबुजी की जान जब इंपोर्टेंट है देखिए जैसे डॉक्टर कह रहे है ऐसा हमको करना चीह भी यह अखाडे की दाउफ की बात नहीं है दवायों की बात है हमको रिक्सने लेना कि बाबुजी की तरबेट खराब है हम तो डॉक्टर साब को सिदा यहां ले आए जैक को हमने फोन किया था उसका फोन तो स्विच ओफ जा रहा है मुझे देर हो रही है आप लोग फैसला केर लिजे और मुझे बता दीजे मैं चलता हूँ डॉक्टर साब रुक्की मैं फैसला हो गया है आपको बाबुजी के लिए जो ठीक लगता है वैसे कीजी आप हाँ तो ठीक है नर्स को ब्ला लेते हैं मेरा मतलब की इस टेम बाबुजी की जान जाता हम इंपोर्टेंट रहा हमारे लिए तो जैसे टोक्टर साफ बोल रहे हैं ऐसा हमो करना चाहिए तो नर्स को बला लेते हैं बाबुजी की सेवा भी हो जाएगी और उनकी सिहत का भी अच्छी से ध्यान लखेगी नर्स हुच्छों कर बाबुजी को क्याह बज़ क्यार हुआ okay क्याए थक्यार अबकार और शबकषमि सेङों? रचों शुला कि रचह पना भ measच़े है कैसे हुआ ये मैंने किसी को भी अंदर आने के लिए मना किया था न प्रिया प्रिया नहीं नर्स कस्तूरी कहो कैसे हुआ चे कपने का